Hello guys, welcome to our YouTube channel Dhyeya nursing academy. Guys आज हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं most important M C Q of anatomy. ये जो mcq होने वाले हैं वो एकेडमिक लेवल के होंगे। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट करे हम mcq start करते हैं। तो फर्स्ट mcq है, in which the part of human body does the smallest bone is found. Human body के कौन से पार्ट में स्मॉलेस्ट बोन पाई जाती है? तो गाइस जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमारी बॉडी की स्मॉलेस्ट बोन होती है स्टेपिस। तो गाइस जो स्टेपिस बोन होती है वो हमारी बॉडी के अंदर ईयर ऑर्गन में पाई जाती है। नेक्स्ट mcq देखेंगे, in the human body bone present in the leg is. Leg के अंदर किस टाइप की बोन पाई जाती है? तो गाइस लेग के अंदर सॉलिड नेचर की बोन पाई जाती है। The bone are held together by elastic tissue also known as. Bone जो होती है वो together elastic tissue, elastic tissue से कौन बोन जुड़ी हुई होती है, उस स्ट्रक्चर को बोलते हैं हम guys ligament. The strongest part of the human body, human body का स्ट्रॉन्गेस्ट पार्ट कौन सा होता है गाइज? तो ह्यूमन बॉडी का स्ट्रॉन्गेस्ट पार्ट होता है guys enamel. The governing centre of reflex action is found in. Reflex action कहाँ पर फाउंड देखे जाते हैं गाइज हमारी बॉडी के अंदर? स्पाइनल कॉर्ड के अंदर। The spine the sperm fertilize the ovum in which the part of human body. तो गाइज जैसा कि हम सब जानते हैं कि sperm fallopian tube fallopian tube के अंदर फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस अकर होता है। Lungs are enclosed within. Lungs को लंग्स किस स्ट्रक्चर से बंधे हुए होते हैं या कवर होते हैं? तो गाइज इस इस स्ट्रक्चर का नाम होता है pleural membrane. The maximum amount of urea is present in, guys maximum amount of urea present in hepatic vein. Which of the following organ contain of bundle of His? Guys bundle of His is a part of conductive system. तो गाइज कंडक्टिव सिस्टम कौन रेगुलेट करने का वर्क करता है हमारी बॉडी के अंदर? Heart. The basic functional unit of human kidney is also known as. Guys kidney की फंक्शनल एंड स्ट्रक्चर यूनिट को क्या कहलाती है guys? Nephron. Which of following joint is immovable? Immovable joint कौन से जॉइंट होते हैं guys? Fibrous joint. The middle portion of the human sperm contain. Sperm का मिडिल पोर्शन किस चीज़ को कंटेन करता है? Nucleus, protein, centrosome, centriole, mitochondria. तो गाइज माइटोकॉन्ड्रिया, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया से उसको एनर्जी प्रोवाइड होती है।
Which part of large intestine is retroperitoneal? Large intestine का कौन सा पार्ट रिट्रोपेरिटोनियल कहलाता है? तो गाइस जैसा कि हम जानते हैं लार्ज इंटेस्टाइन के मेनली तीन पार्ट होते हैं। तीन पार्ट कौन कौन से होते हैं guys? Ascending colon, transverse colon, descending colon. तो गाइस जो असेंडिंग कोलोन होता है वो रिट्रोपेरिटोनियल ऑर्गन होता है। Which type of cells secrete testosterone? Testosterone को सिक्रेट करने वाली सेल गाइस लीडिंग सेल्स होती है। Which part of pituitary gland secrete anti diuretic hormone? Anti diuretic hormone का secretion guys always posterior pituitary gland करती है। म्यूकस सिक्रेटिंग सेल्स कौन सी होती है गाइस? ग्लोबलेट सेल्स होती है। What is liver structure and functional unit? तो गाइस जैसा कि हम सब जानते हैं लीवर की फंक्शनल एंड स्ट्रक्चर यूनिट होती है हेपेटोसाइट, बट यहाँ पे ऑप्शन में हेपेटोसाइट नहीं दे रखा है। तो गाइस अब हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे hepatic acinus. What is blood? Blood क्या है? तो गाइज ऑप्शन पढ़िए, epithelial tissue, connective tissue, nervous tissue, skeleton tissue. तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि ब्लड एक टाइप का कनेक्टिव टिश्यू होता है। How many pairs of ribs are present in the human body? Human body में कितने पेयर ऑफ रिब्स पाई जाती है? तो गाइज हमारे ह्यूमन बॉडी के अंदर ट्वेल्थ पेयर ऑफ रिब्स पाई जाती है। The lowest P H is found in which the listed body site. Guide guys question कहना चाह रहा है कि बॉडी के अंदर सबसे लोवेस्ट पी एच किस ऑर्गन में देखी जाती है। तो गाइज ऑप्शन पढ़ेंगे pancreas, duodenum, stomach and blood. तो गाइज जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे स्टोमक के अंदर एच सी एल का प्रोडक्शन होता है, तो H C L is a highly acidic in nature. तो गाइज सबसे कम पी एच भी हमारे स्टोमक में देखी जाएगी। Which of following organ are not endocrine organ? Endocrine organ तो गाइस कौन कौन से होते हैं? एंडोक्राइन ऑर्गन का मतलब होता है गाइस कि ऐसे ऑर्गन जो अपना सिक्रेशन बिना किसी डक्ट की हेल्प से ब्लड के अंदर सिक्रेट कर देते हैं। तो guys adrenal gland, thyroid gland, parathyroid gland, these all three glands are endocrine gland, but the renal gland not an endocrine gland. Which one of the following is not produced by the kidney? Kidney के द्वारा कौन सा हार्मोन है जो सिक्रेट नहीं किया जाता है, प्रोड्यूस नहीं किया जाता है? तो guys renin angiotensin converting enzyme kidney से सिक्रेट होता है, तो गाइज रेनिन होता है। कोर्टिसोल होता है, कोर्टिसोल, कोर्टिसोन, कोर्टिकोस्टेरॉइड तीन हार्मोन होते हैं जो कि एड्रिनल ग्लैंड से सिक्रेट होते हैं गाइज। और इरिथ्रोपोइटिन भी जो कि हार्मोन इरिथ्रोपोइसिस का प्रोसेस कराने में हेल्प करता है वो सिक्रेट होता है, बट एल्डोस्टेरोन सिक्रेट हमारी किडनी से नहीं होता है। Which of following is not a type of white blood cell? White blood cells का कौन सा टाइप नहीं है? तो गाइस बहुत इजी आंसर है, इरिथ्रोसाइट इसका टाइप नहीं है। Which chamber of the heart has thick myocardium? Myocardium हार्ट की मिडिल लेयर होती है गाइस। तो इसको हम देखेंगे कि यह सबसे ज़्यादा थिकेस्ट कौन से स्ट्रक्चर में पाई जाती है। तो गाइस इसका सही आंसर है left ventricle, because left ventricle सबसे बड़ा होता है और गाइस सबसे ज़्यादा पंपिंग कैपेसिटी भी लेफ्ट वेंट्रिकल की होती है। Which part of the brain control the heart? Heart की एक्टिविटी को कंट्रोल करने वाले स्ट्रक्चर का नाम होता है guys medulla oblongata. Lower part of pharynx is attach to, pharynx का लोअर पार्ट कौन से स्ट्रक्चर से अटैच होता है? तो गाइस इसका सही आंसर है larynx. Which is the largest part of the human brain? Human brain का लार्जेस्ट पार्ट होता है guys cerebrum. Which is the outer most layer of skin? Skin की आउटर मोस्ट लेयर होती है guys epidermis. Which of the listed bone is superior to the rest? Superior to the rest guys question का मतलब है कि ऐसी कौन सी बोन है इन दिए गए ऑप्शन में से जिसका सुपीरियर रेस्ट इन कंडीशन में होता है। तो गाइस इसका सही आंसर आएगा मेन्यूब्रियम। मेन्यूब्रियम किसका पार्ट होता है गाइस? मेन्यूब्रियम स्टर्नम का पार्ट होता है। स्टर्नम हमारे रिब केज की बोन होती है। What does do bile? Bile हमारी बॉडी के अंदर कौन सा फंक्शन करता है? तो गाइस बाइल का फंक्शन होता है bile emulsify the fat. Fat को इमल्सिफिकेशन करने में बाइल की हेल्प लगती है। The stratum को the stratum corneum is composed of, यह स्किन की लेयर होती है। स्किन की layer stratum corneum is composed of keratin cells. Which of these is not an endocrine gland? जैसा कि गाइस हम प्रीवियस क्वेश्चन में देख चुके हैं कि एंडोक्राइन ग्लैंड ऐसी ग्लैंड होती हैं जो कि अपना सिक्रेशन विदाउट डक्ट ब्लड में सिक्रेट कर देती है। बट गाइस यहाँ पे थायराइड, पेनक्रियाज और टेस्टिस तो एंडोक्राइन ग्लैंड होती हैं, but salivary gland endocrine gland नहीं होती हैं, क्योंकि सलाइवरी ग्लैंड हमारी बॉडी के अंदर तीन पेयर में होती हैं और तीनों पेयर के लिए अलग अलग डक्ट पाई जाती है। B and T cell are produce by the stem cell that are form in bone marrow. इसका गाइस राइट आंसर है। लार्जेस्ट लिम्फेटिक ऑर्गन is, हमारी बॉडी के अंदर लार्जेस्ट लिम्फेटिक ऑर्गन कौन सा होता है? तो गाइस स्प्लीन हमारी बॉडी के अंदर लार्जेस्ट ऑर्गन होता है। Liver synthesize all except, liver के अंदर किस किस चीज़ का सिंथेसिस होता है? तो गाइस विटामिन के का होता है, फाइब्रिनोजन का होता है, एल्बुमिन का होता है। बट गाइस इम्यूनोग्लोबुलिन का फॉर्मेशन या सिंथेसिस लीवर के अंदर नहीं होता है। Which part of small intestine iron is actively absorbed in? तो गाइस क्वेश्चन कहना चाह रहा है कि हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर आयरन का एक्टिवली एब्जॉर्प्शन कहाँ किस जगह पर होता है? तो गाइस इसका सही आंसर है ड्यूडेनम एंड प्रोक्सिमल जेजुनम। तो guys duodenum and proximal jejunum इसका सही आंसर है।
तो गाइज़ यह काफ़ी रैपिड जो हमने क्वेश्चन किए हैं because हमारे पास टाइम कम है और गाइज़ वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाती है, इसके लिए हमने इसको काफ़ी रैपिडली किया है। तो गाइज़ अगर आप चाहते हैं कि आपको फिजियोलॉजी के भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिले तो हमारी वीडियो को like, share and subscribe and comment ज़रूर करें। Thank you.